हम उटी केसे घुमने जाएं इस पर विस्तार से चर्चा करेंगे खुबसूरत नेलगीरी की पाड़ियों के बीच इस्तित उटी अर्थात उदग मंडलम दक्षिन भारती राज तमिल लाडो का एक वर्ल्ड फेमस हिलिस्टेशन है उटी की प्राकर्तिक सुंदर्ता का आनल लेने के लिए देश नहीं अपितिव विदेशी परिटक भी भारी संख्या में प्रतिवर्श यहां आते हैं खासकर गर्मियों के महिनों में तो उटी परिटकों से पूरी तरह भरा रहता है आप उटी में प्रकर्तिकी अद्भूत खुबसूरती का आनल ले सकते हैं यदि आपने उटी घुमने का प्लान बनाया है तो आपके मन में सबसे पहला सवाल यह उत्पन होता है कि उटी किस समय घुमने जाना चाहिए तो इसका जवाब यह है कि आप पूरे साल में कभी भी उटी जा सकते हैं परन्तु अपरेल से जून और सितमबर से नवंबर के बीच उटी घुमने का सबसे आइडियल टाइम माना जाता है क्योंकि इन महिनों में उटी का तापमान लगबग 20 डिग्री सेल्सियस रहता है और उटी घुमने में मोसम सम्मद्धी कोई परिशानी नहीं आती है जुलाई तथा अगस्त में यहां बहुत भारी बारिश होती है जिसके कारण परिटक जुलाई तथा अगस्त में यहां कम आते है जबकि अक्टूबर से फरवरी के महिनों में उटी में कड़ा की ठन पड़ती है तथा यहां का तापमान 5 डिग्री सेल्सियस से भी कम हो जाता है इसलिए हमारी आपको सला है कि आप उटी घुमने का प्लान अप्रेल से जून अत्वा सितमबर से नौंबर के बीज बनाईएगा आपने यह तो तै कर लिया कि आपको उटी कब जाना है अब आपके सामने यह सवाल उत्पन होता है कि उटी कैसे पहुंचे तो इसका जवाब है कि उटी जाने के लिए हावाई जहाज, ट्रेन और बस आदी के कई विकल पुपलब्ध हैं आप अपनी सुईधा के अनुसार किसी भी माध्यम से उटी पहुंच सकते हैं यदि आप बस द्वारा उटी जाना चाहते हैं क्योंकि दिल्ली, मुंबई, आदी शहरों से उटी के लिए सीधी बस से वाउपलब्ध नहीं है जैसे यदि आप बंगलोर पहुंच कर महां से उटी जाना चाहते हैं तो शाम को 8 बजे से रात के 11 बजे तक कई सारी लगजरी बसे बंगलोर से उटी के लिए चलती हैं जिनका प्रतिविक्ति किराया लगबख 700 रुपे होता है तता यात्रा में 8 घंटे का समय लगता है बंगलोर से उटी की दूरी 310 किलोमेटर है यह बसें आपको अरली मॉर्लिंग उटी बस इस्टेंट पर छोड़ देंगी जहां से आप आटो रिक्षा अत्थवा केब करके अपनी होटल में आराम से पहुंच सकते हैं गोरतलभे की उटी में कोई हवाई अड़ा अर्थात एरपोर्ट नहीं है उटी का सबसे निकटम हवाई अड़ा कोईंबटूर एरपोर्ट है जो की उटी से लगबग 50 किलोमेटर दूर है एर इंडिया, इंडिको और स्पैस जेट जैसी एरलाइन्स की नई दिल्ली मुंबई, बेंगलोर, हैदराबाद, हमदाबाद आधी बड़े शहरों से कोईंबटूर तक प्रती दिन कई फ्लाइट्स आती है विदोशो से आने वाले परिटक बेंगलोर के इंटरनेशनल एरपोर्ट पर उतर कर वहाँ से बस द्वारा उटी आते हैं उटी के लिए कोईंबटूर एरपोर्ट तथा बेंगलोर इंटरनेशनल एरपोर्ट से टेक्सी और बसे आसानी से उपलब दें कोईंबटूर से उटी टेक्सी द्वारा पहुंचने में केवल तीन घंटे लगते हैं यहाँ टॉय ट्रेन मेट्टू पालियम नामक स्टेशन से उटी तक चलती है, यहाँ ट्रेन नीलगीरी पहाडों, खुबसुरा जंगलों तता भहुत सारी सुरंगा से गुजरती है, उटी ट्रेन 46 किलोमेटर के खुबसुरा ट्रेक पर चलती है, इसमें कोई दोमत नहीं है क इस टॉय ट्रेन की सवारी आपके परिवार तथा आपके बच्चों को जीवन भर याद रहेगी, हमारी भी आपको यही सलाह है कि आप टॉय ट्रेन से ही उटी जाईएगा, यहाँ टॉय ट्रेन मेट्टू पालियम नामक स्टेशन से सुबह 7 बच कर 10 मिनट पर चलती है, त क्योंकि हर कोई इस ट्रेन में बेटना चाहता है, तता इस ट्रेन के ट्रेन की बहुत मारा मारी होती है, यदि आप यह सोच रहे हैं कि मेट्टू पालियम नामक स्टेशन पर पहुंचने के बाद टिकिट काउंटर से टिकिट ले लेंगे, तो आप बहुत बड़ी मुश्क करा लीजिएगा, अब हम बात करते हैं कि मेट्टू पालियम नामक रेलवे स्टेशन पर केसे पहुंचा जाए, मेट्टू पालियम नामक स्टेशन पर पहुंचने के लिए आप बेंगलोर, चन्ने या थ्वा मेसुरादी रेलवे स्टेशन से ट्रेन पकड़ सकते हैं, जै साथ मेट्टू पालियम से ऊटी के लिए छूटने वाली निलगीरी टॉय ट्रेन से पहले पहुंचा देंगी। आप यह मत सोचिए कि यदि आपके ट्रेन लेट हो गई तो टॉय ट्रेन तो छूट जाएगी। ऐसा नहीं होगा। क्युकि ट्रेन में बेटने वाली सारी सवारी इनी ट्रेनों से आती है। तो जब तक यह ट्रेन मेटू पाल्ययम रेलवे स्टेशन पर नहीं पहुंच जाती है। यहाँ toy train बहुत धीमी गती से चलती है तता कई जगे रुकती रुकती जाती है तो आप train से उतर कर selfie तता मन महोग प्रकृती का आनन भी ले सकते हैं चुकि इस ट्रेन की खिड़कियां बहुत बड़ी-बड़ी होती हैं, तो आपको ट्रेन के भीतर से ही आसपास की सुन्दरता मंत्र मुग्ध कर देगी. लगभग 12 बजे टॉय ट्रेन से ऊटी रेल्वे स्टेशन पर उतरने के बाद आप टेक्सी, रिक्षा अत्वा केप से अपने होटल के रिए प्रस्थान करें, आप होटल ऑनलाइन ही बुक करें, क्योंकि ऊटी पहुंचने के बाद यदि आप होटल की खोजबिन करेंगे, त तथा होटल वाले मनमाना किराया वसूल करेंगे, साथ ही आपका बहुत सारा समय बरबाद हो जाएगा, इसलिए होटल ऑनलाइन ही बुक करें, अपनी होटल में चेक-इड करने के बाद आप नहा कर, तथा होटल के ही रिस्टोरेंट में लंच कर ले, लंच करने के बाद आ उटी बस इस्टेंट से केवल धाई किलमेटर दूर है, उटी का बोटनिकल गार्डन, 22 हेक्टर के विशाल शेतर में फेला, फूलों और पेडों की 650 से अधिक प्रजातियों से युक्त, एक भागवानी शेतर है, इस बोटनिकल गार्डन को पांच अलग-अलग वर्गों, ज आया जाता है, इस गार्डन को अच्छे से एक्स्प्लोर करने में आपको कम से कम दो घंटे का समय लगेगा, अगर आप उटी घुमने गए हैं और आपने यह गार्डन नहीं देखा, तो आपकी उटी ट्रिप अधूरी ही कही जाएगी, बोटनिकल गार्डन देखने के बा के लिए किसी जन्नत से कम नहीं है, रोज गार्डन चार हेक्टेर शेत्र में फेला हुआ है, इसमें बीस हजार साधिक किस्म के गुलाब के पोदे लगे हुए, इस गार्डन को एक्स्प्लोर करने में आपको लगबग एक घंटे का समय लगेगा, इसके बाद आप उटी ल कर सकते हैं, अपनी पूरी शाम आप इस जिल के किनारे बिताएं, इसमें कोई दो मत नहीं है कि इस जिल के किनारे बिताई गई यह शाम आपको हमेशा याद रहेगी, आपको जानकर खुशी होगी कि सलमान खान तता भागिशरी की फिल्म मैंने प्यार किया के फेमस सौंग दिल दिवाना बिन सजना के माने ना कि पूरी शूटिंग इसी जिल के आसपास हुई थी, इस जिल के चारो और दुकाने भी हैं, जहां से आप हेंडी क्राफ्ट आइटम भी खरीच सकते हैं, आप उटी जिल के पास ही स्थित किसी रेस्टरोनेंड में डिनर कर लें, तदा रिक्षा करके सबसे पहले मुरुगन मंदिर देखने जाएं, भगवान मुरुगन को समर्पित मुरुगन मंदिर उटी की एल का पाड़ी परिस्तित है, यह मंदिर उटी के बस स्टेंड से केवल 3 किलोमेटर दूर है, तथा यहां तक पहुँचने में आपको केवल 10 मिनट लगेंगे, इस मंदिर में भगवान गणिश, भगवान श्यू, माता पार्वती, भगवान मुरुगन अर्थात कार्थिके और नवग्रह की मूर्ती स्थापित है, नीलगीरी परवत श्रंखलाव की एल का पाड़ी परिस्तित यह मंदिर, तथा इसके आसपस की प्राकरति सुन्दरता आपका मन मोलेगी, यदि आप उटी घुमने आए हैं, तो इस मंदिर को देखने जरू जाएं, अद्भूत प्राकरतिक सुन्दरता से घिरा एसा भगवान मुरुगन का मंदिर देश में आपको कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा, इस मंदिर में दर्शन करने तता आसपास घुमने में आपको एक घंटे का समय लगेगा, यह मंदिर सुबह 6 बजे से रात को 8 बजे तक खुला रहता है, उटी में इसके बाद आप सेंट स्टिफन चर्च देखने जाएं, यह चर्च उटी बस स्टेंड से केवल 2 किलमेटर दूर है, यह चर्च आज भ इसके बाद आप उटी का स्टोन हाउस देखने जाएं, वर्ष 1822 में जान सुलीवन द्वारा बनवाया गया यह हाउस उटी का पहला बंगला था, अब यह उटी का सरकारी संग्रहाला है, यह स्टोन हाउस उटी बस से केवल 3 किलमेटर दूर है, इस स्टोन हाउस को देखन यह उटी के बस स्टेंट से केवल 4 किलमेटर दूर है, वर्ष 1844 में बना फ़र्न हिल पेलेस मेसूर के महराजा का गरिश्मकालीन बंगला था, इस महल की भवविता आपको मंत्र मुक्द कर देगी, इसके बाद आप पास ही में किसी रेस्टोन में लंच कर लीजेगा, इसक यहां तक पहुँचने में आपको 20 मिनट का समय लगेगा, आप यहां से नीलगीरी के लभावने द्रश देख सकते हैं, चोटी का शिर्ष आपको मंत्र मुक्द कर देगा, डोड़ा बेटा पीक पर एक दूरबिन घर, अर्था टेलिस्कोप हाउस है, जिसमें दो दूरबि इस देंड से केबल 5 किलोमटर दूर है, यहां पर आप चाई की पत्तियों से चाई बनानी की पुरी प्रक्रिया देख सकते हैं, सेकड़ो तरही की चाई टेस्ट कर सकते हैं, चाई खरीद भी सकते हैं, टी एस्टेट सुबह 6 बचे से शाम को 6 बच तक खुला रहता है, टी में ब्रेकफास्ट करने के बाद आप होटल के रिसेप्शन से पूरे दिन के लिए टेक्सी कर लें जो लगबग 2,000 रुपय में बुख हो जाएगी अब आप इस टेक्सी से उटी से लगबग 13 किलमेटर दूर उटी मेसूर रोड पर इस्थित कलहटी जहरना देखने जाए य आपको अपने टेक्सी पार्क करके वहां से तकरीबन 2 किलमेटर पेदल चरकर जाना होगा इस जहरने को देखने प्रती दिन हजारों टूरिस्ट आते हैं यहां माना जाता है कि हिंदू संथ अगस्त कभी यह रहा करते थे इस जहरने को देखने के बाद आपका वापस जान 20 किलमेटर दूर है यहां जहरने के पास ही रेस्टोरेंट भी है जहां आप जहरने को देखते हुए लंच का आनंद ले सकते हैं इसके बाद आप साइलेंट वेली में स्थित एमरान लेक तथा अवलांचे लेक देखने जाएं यहां दोनों लेक पास पास स्थित हैं तथा इनकी दूरी ऊटी बस से 18 से 21 किलमेटर के बीच है तथा यहां तक पहुँचने में 40 से 45 मिनट का समय लगता है लेक से वापस लोटते समय आप वेक्स म्यूजियम देखने जाएं यहां वेक्स म्यूजियम ऊटी के बस स्टेंड से केवल 3 किलमेटर दूर है यहां पर मोम से बनी प्रतिस्ठित हस्तियों की मूर्थियां देखने को मिलेंगी यहां वेक्स म्यूजियम मेडम तुसात के व अगले दिन अर्था चोथे दिन आप सुबह उटकर तयार हो जाएं, होटल में ब्रेकफास्ट करने के बाद आप होटल के रिसेप्शन से पूरे दिन के लिए टेक्सी कर लें, जो लगबग 2,000 रुपे में बुख हो जाएगी, अब आप उटी से 42 किलोमेटर दूर इस्तित निडल रॉक व्यू पाइंट देखने जाएगा, यहाँ पर आपको लगबग 1 किलोमेटर ट्रेकिंग करते हुए जाना होगा, क्योंकि यहाँ तक वहाँ नहीं पहुंच सकते हैं, जिस जगह आप अपनी गाड़ी पार्क करेंगे, वहाँ से आपको पेदल पेदल निडल तो ऐसे लगेगा कि आप एवरेस्ट शिखर पर पहुंच गये हैं, इस जगह पर आप बादलोग को अपने हातों से सपर्श कर सकते हैं, यदि आपके साथ 5 साल से कम उमर के छोटे बच्चे तथा बुजुर्ग लोग हैं, तो आप इस पाइंट को देखना अवाइड भी क कर सकते हैं, क्योंकि इस इस इस्थान पर पहुंचने में आपको खड़ी चड़ाई चड़नी होगी, निडल रॉक व्यू पाइंट देखने के बाद आप मुदू मलाई टाइगर रिजर्व देखने चाहें, यह टाइगर रिजर्व ऊटी से 55 किलोमेटर दूर है, तता यह यहां तक पहुँचने में आपको डेड़ घंटे का समय लगेगा, यहां पर आप जीप या बस में बेटकर टाइगर देख सकते हैं, तता जंगल में हादी की सवारी का आनंद ले सकते हैं, इसके बाद आप मुदू मलाई टाइगर रिजर्व में जो रिजर्व रिजर्व यहां पर घूमने में आपको तीन से चार घंटे का समय लगेगा, यहां घूमने में आपको हर एक्टिविटी का टिकेट लेना होगा, तता एलिफेंट सफारी तता जीप सफारी का टाइम भी आपको मेनेज करना होगा, जीप सफारी बहुत महंगी है, जो लगबग 3,000 चॉकलेट मुजियम सुबह 9 बज़े से शाम को 7 बज़ तक खुला रहता है, यदि आप उटी घुमने आए हैं और आपके साथ बच्चे हैं तो आपको चॉकलेट मुजियम देखने जरूर जाना चाहिए, चॉकलेट मुजियम उटी 20 धंट से केवल 5 किलमेटर दूर है, य तथा एंट्री की समय एक बड़ी सी चॉकलेट फ्री में खाने को भी मिलती है, आप एक बाट नोट कर लें कि इस चॉकलेट मुजियम से आपको अपने बच्चों को बहार निकालने में पसीना आ जाएगा, इसके बाद आप अपनी होटल में जाकर डिनर करें तथा यदि आप टेक्सी से यहां आएंगे तो टेक्सी का किराय लगबग 1000 रुपे लगेगा, आप उटी से कुनूर हेरिटेज ट्रेन से भी जा सकते हैं, उटी से कुनूर के लिए 4 हेरिटेज ट्रेन चलती हैं, पहली ट्रेन सुबस सवा 9 बजे, दूसरी दो पर सवा 12 बजे, तीसरी दो पर 2 बजे, तता चोती शाम को 6 बजे चलती हैं, उटी से कुनूर हेरिटेज ट्रेन का टिकिट आराम से ततकाल मिल जाता है, उटी से कुनूर तक हेरिटेज ट्रेन लगबग 1 से सवा घंटे में पहुँच जाती हैं, आप पहली ट्रेन जो सुबस सवा 9 बजे उ उसमें बेठिएगा या आपको साड़े दस बजे कुन्नूर ड्राप कर देगी तता इस तरह आपको कुन्नूर घुमने के लिए काफी समय मिलेगा कुन्नूर रेलवे स्टेशन या बस इस्टेंड से आप टेक्सी या रिक्षा द्वार अपनी ऑनलाइन बुक होटल में चेक इन करें तता होटल में लंज कर लें लंच करने के बाद आप कुनूर के local attractions देखने हैं टेक्सी या रिक्षा से निकल जाएं आपको आपकी hotel के reception से या hotel के बहार से आराम से टेक्सी या रिक्षा मिल जाएगा आप कुनूर में सबसे पहले Sims पार्क देखने जाएगा इसके बाद आप कुनूर में George Church तता Saints Church देखने जाएगा इसके बाद आप कुनूर में Wellington Golf Course देखने जाएगा इसके बाद आप अपनी hotel में आकर डिनर करें तता रेस्ट करें इस प्रकार आपकी इस trip का पांचवा दिन समापत होता है अगले दिन अर्था छटे दिन आप सुबह जल्दी उठकर तयार हो जाए होटल में breakfast करने के बाद आप होटल के reception से आधे दिन के लिए टेक्सी कर लें जो लगबग 1000 रुपे में बुक हो जाएगी आप चाहें तो अपनी होटल से पेदल ही कुनूर बस इस्टेंड आ जाएं तता हम वहाँ से टेक्सी बुक कर लें टेक्सी बुक करने के बाद आप सबसे पहले डॉल्फीन नोस व्यूपाइंट देखने जाएं डॉल्फीन नोस व्यूपाइंट एक चोटी है जो डॉल्फीन की नाक क्या कार की है डॉल्फीन नोस व्यूपाइंट कुनूर से लगबग 10 किलमेटर दूर है सारे टूरिस्ट सुबह के समय ही डॉल्फीन नोस व्यूपाइंट देखने जाते हैं क्योंकि उस समय बादल आपको चुकर गुजरते हैं। ततर डॉल्फीन नोस से नीलगीरी पहाड़ियों का बहुत ही विहंगम द्रश दिखाई देता है। यहां से दिखाई देने वाले द्रश को शब्दों में बयान नहीं किया जा सकता है। आपको यहां तक पहुचने के लिए थोड़ा पेदल भी चलना पड़ता है। लेम्स के नाम पर रखा गया है जिन्होंने इस स्थान तक पहुचने के लिए रास्ता बनाया था। लेम्स रॉक देखने के बाद आप वापस कुनूर आ जाएं तता किसी रेस्टोरेंट में लंच कर लें। इसके बाद आप टेक्सी वाले को कह दें कि वह आपको कत्तेरी पार्क छोड़ दे। इसके बाद आप वहाँ पहुचकर टेक्सी छोड़ दें तता कत्तेरी पार्क एक्स्प्लोर करें। इसके बाद आप चाहें तो कुनूर में शॉपिंग भी कर सकते हैं। शौपिंग सेंटर जाने के लिए रिक्षा कर लें, इसके बाद आप अपनी होटल आकर डिनर करें, तता होटल से चेक आउट करें, तता शाम की या रात की बस से अपने गरह नगर के लिए निकल जाएं। कुन्नूर से ओवरनाइट कई बसें बेंगलोर, चन्ने अत्वा मेसूर के लिए चलती हैं। इस प्रकार आपकी यह ट्रिप सुखद यादों के साथ संपन्न होती है। अब हम इस यातरा से जुड़ी कुछ प्रमुक बातों पर चर्चा करते हैं। बुजुर्ग लोग हैं तो इस यातरा में गर्म कपड़े हमेशा अपने साथ रखेगा। क्योंकि यहां का मोसम काफी ठंडा होता है। तथा जरासी लापरवाई से सर्दी तथा जुकाम हो सकता है। इस यातरा में चपल की जगह अच्छी क्वालिटी की जूते ही पहनिएगा। क्योंकि कई जगह फिसलन भरी होती हैं तो जूते ज्यादा अच्छी गृप प्रदान करते हैं। भोजन में भी साउथ इंडियन टच ही मिलेगा। अर्थात नौर्थ इंडियन खाने जैसा स्वाद आपको यहां नहीं मिलेगा। यदि आपके गृप में से किसी को घुटने में दर्द की शिकायत है तो उसे इस ट्रिप में थोड़ी दिक्कत होगी क्योंकि इस यात्रा में काफी पेदल चलना पड़ता है। अब हम इस छे दिन की उटी कुन्नू ट्रिप के कुल खर्चे की बात करते हैं। चार लोगों का आने जाने का ट्रेन तता बस का कुल किराया 7000 रुपे। चार लोगों का छे दिन का टेक्स का कुल किराया लगबक 6000 रुपे। इसे हम चार से डिवाइड करते हैं। तो प्रतिविक्ति अधिक्तम कुल खर्च 7500 रुपे आएगा। इस प्रकार आप केवल 7500 रुपे में शांदार तरीके से टेक्सी को शामिल करते हुए उटी कुन्नूर घुम सकते हैं। यदि आप टेक्सी की जगए और रिक्षा या शेर टेक्सी का इस्तेमाल करते हैं तो यात्रा खर्च और कम हो जाएगा। तो अब इंतजार मत कीजिए जल्दी ही उटी तथा कुन्नूर घुमने का प्लान बनाईए। यदि आपको हमारी जानकर सही तथा उप्यूगी लगी हो तो प्लीज हमारी चैनल एक्स्प्लोर इंडिया विद्विकास को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। थैंक्यू।